नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करने के लिए भी है कीचन के चिमनी अपशाप अफ्रक्राइब के नहीं है की चिमनी को लगा तो लेते हैं पता है और दया में жд आ पर बद सब्क कर दोस्टो्च की कई मी को लगाने उसमें आपको पायरे कम से कम अकम उनी उनी चाहिए बहुत लोग यहां पे चार इंछी का इनची पैप भी लगा लेते हैं बहुत लोग यहां पे पांची का गा लेते में लेकिन अपको मीनिमम मम लिदो निज होना चाहिए आपको जो आप एक्जास्ट वाइप लगा रहे हो उसमें उसके बाद जब यह छे इंची गारे हो तो इसमें भी आपकी क्वालेट्वा ड्रीपेंद करता है कौन सा पाइप लगा रहे हो खрर इस फाइप के आड़ में बाद में बात करेंगें के में बहुत सारे bands नहीं होने दोस्तों अगर आप चिमनी का pipe लगा रहे हो तो उसमें आपका बहुत सारा band नहीं होना चाहिए वेग क्या होता चिमनी साथ लगा रहे हो तो अच्छल में क्या होता है चिमनी का exhaust के वह आपका 3-4 फुट आपका उठावा होना चाहिए उसके बाद आपसमें बैंट दे सकते हैं अब चिमनी का पाइप आपको ज्यादा से ज्यादा 15 फुट तक आप लंबा रख सकते हैं इस अगर आप रखोगे तो चिमनी को ज्यादा ताकत भी लगेगी उसको चलाने में पाइगा लेकिन चिमनी को अगर अच्छी तरह काम करना है तो कम ज्यादा से ज्यादा 15 फुट उससे कम रखते हो तो ज्यादा बहतर है और जितना कम उसमें हो सके हो आप दोस्तों बैंड कम आए आप जैसे कि बता है मैंने सुरू में बैंड नहीं आना ची ज्यादा अगर बैंड आते हैं तो दो से तीन बैंड बिल्कुल नहीं आना चाहिए तो आपका चिमनी बहुत ज्यादा आवाज करेगा नौइज करेगा ब्लस साथ में उस हिसाब से काम भी नहीं कर पाएगा और 15 फुट उस टाइम पे आपका नौइज ज्यादा करेगा और काम नहीं कर प पाइप में बहुत बार इसके ओपर लोग कहते कि पाइप तो जो आता है वह यूज कर सकते हैं लेकिन दोस्तों उस पाइप को ना ही यूज करे तो बैटर है ऐसे में आपका फॉइल पाइप आता है जो की नौमल एक पन्नी के सब्सक्राइब फॉइल होता उस तरह का जाती है और हुमिडिटी आपके घर में रह जाती है उसमें पाइप आप नौमली जो है अगर आपके चिमनी में ज्यादा बैंड नहीं है तो इस तरह की पीवीची पाइप अब यूज कर सकते हो इस तरह की पीवीची पाइप अगर यूज करोगे दोस्तों यह बहुत जल्दी खराब नहीं आती है इसमें अच्छी कॉलिटी का अगर आप यूज करोगे तो बहुत लॉंग टम चलेगी और वैसे अगर आप और अगर आपके घर में बैंड जादा आता है तो ऐसे ही में आजकल ऐल्मोनियम की फॉइल पाइप आती है जो ऐल्मोनियम की दोस्तों आप लेने को तताब कही से भी ले सकते हो लेकिन अगर आप हमाई लिंक से बाइक करोगे तो यह मैं चैनल तो ऐसे में आपका चिमनी जो है वह भी खराब होगा ऐसे में घर में भी स्मेल पहुंचेगी तो आपको इससे आप कैसे निजाद पाने के लिए आपको उसके ओपर एक्जिट का कवर आता लगाने के लिए आपको यहां पर इमेज चोरी होगी आप उससे देख सकते हैं अगर आप उस तरह का कवर यूज करते हो तो औरे सिर्विस्टेटे-टीर सब्द सब्सक्राइब उससे पाइप में औरी में आप क्या होगा कि आपको नें करने वाला हवा है भी नहीं रुकेगी जो किचन के चिमनी से एक्जास्ट होगा हवा वो आपकी हवा बिल्कुल नहीं रुकेगी और साथ में जो हवा आपके बाहर चाह अंदर आएगी वो भी नहीं रुकेगी तो इस कवर को आप बिल्कुल यूज कर सकते हो तो यह चोटी सी जानकारी थी दो और इस तरह सार्च बहुत संदा तरीका दो को आते हों आप आप अधा लगा हैं जो आपके घर किर से मैंच हो जाते हैं वह आप उन पर पिछले एक और वीडियो बनाई थी आपने देखी नहीं तो देख सकते हैं जिसमें आपको बताया था कि आप यह पाइप में यूज करके यह यूज करें उसमें बहुत साय लोगों आप उन पाइप को यूज कर सकते हो और इन सब बातों को ज़रूर ध्यान रखिए कि बैंड इतने कम उसके उतने बैंड कम दें प्लस 15 फूट से जादा और लंबी लेंध नहीं होनी चाहिए आपके पाइप की पचले दोस्तों वीडियो समाप्त करता हूं जल्दी मिलते एक और अगली और इफेर्मेटीव वीडियो में आपको कैसी लगी वीडियो मुझे पमेंट बॉक्स में लें जब करता है और अपनी राय के पहीन बहुत है है दोस्तों हुआइं रिक्वेस्ट है ड़्गला बटन में उसको दबा कि शिलवर करदें जैहिन